जैशरी महांकाल, जैशरी महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आबार है आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तो, बाबा भूलेनात आपको हमेशा खुश रखे, हमेशा आनन्द में रखे, हमारी बस यही दूआ है कि हजारों वर्स पुराना रहस में आपके सामने रखने वाला हूं, यह जो है यह बिल्कुल कारगर तरीका है और यह बात शॉयद आपको किसीने नहीं बताई होगी और यह बात आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो ये जो रहस्य है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे वो रहस्य को बहुत गंभीरता से और बहुत बारीकी से समझे और इसको अपने उपर अमल भी करें और इन चीजों को फोलो करें अगर आप इसे अपने उपर अमल और फोलो करके इन चीजों को करेंगे मैं आपसे बादा कर रहा हूँ कि आपके जीवन के जितने तकलीफ, दूख, दरिदरता और अपशगून जीवन में जो जो कटिनाई हैं, परिशानिया हैं, उन सब का आपको हल और निवारन की ओर अब जाएंगे जितना उलज रहे हैं, उतना उलजेंगे नहीं जीवन में जो भी शांती, सुकून, धन, धन, दोलत, शोहरत, जो भी चाहिए आपको वो सब ही मिलेगा और ये इश्वर की इच्छा से ही मिलेगा, मतलब सही तरीके से ही मिलेगा ये तरीका जो रहसे मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ, वो सही तरीके से मिलेगा कोई भी गलत तरीका नहीं है तो हम उस पर बात करें, और वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाए उससे पहले मैं आपसे एक चोटा सा निवेदन करमा चाता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज आप सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के साथ ही कमेंट्स में आप ओम नमस्षिवाई लिखें जैई शिव शम्भू लिखें भुलेनात का कोई एक नाम लिखे जो आपको अच्छा लगे और अगर अपनी कुणली का अनलसिस हमसे करवाना चाहते तो स्क्रीन पर नमबर चली रहे हैं वाटसप पर अपोइंटमेंट लेकर आप हमसे बात कर सकते हैं तो हम उद्दे पर आते हैं दोस्तों कि जो रहस है जिसको आपको जानना है वो है जब अब इसको यहां से छोड़कर वीडियो को मज जाएगा यहां से बारी किसी चीज़ों को समझेगा कि हमारे पुराने रिशी मुनी थे जो हजारों बरस तक कई सालों तक एक मंत्र का जाप करते थे कोई एक मंत्र को कहीं कहीं बार वो जब करते थे और उसकी सिद्धी होने पर उन्हें इश्वर दर्शन देते थे और दर्शन देने के बाद वो इस विश्व के कल्यान के लिए अपनी इच्छा प्रकट करते दें लेकिन वर्तमान कल्यू गए इसमें हमारी एक ओसत आयू सो वर्स मानी गए लेकिन इस आधुनीक दूर में हम सत्तर साली हम ओसत आयू है हमारी तो इस आयू में हम एक कोई मंतर रख लें चाहे ओम अपने नोकरी, पेशा, कर्म जो हम दो वक्त के गुजर बसर के लिए चीज़े करते हैं वो बेशक आप करते जाए उसके साथ या तो अपने मोबाइल में उस तरह का मंतर जब खुद करके रिकोर्ड करके बार बार सुने या खुद मन में उसका उच्छारण चलने दे दोस्तों आप जितनी बार करेंगे उतना ज़्यादा प्रभावशाली आपके लिए होगा पर सर्त ये है कि इस मंतर को जब जब आप करेंगे तो आपके सामने बहुत से लाला चाहेंगे मतलब आपकी वानी में सत्तित्ता आजाएगी कि अगर आप किसी को कुछ कह दें कि आपको ये काम हो जाएगा तो वो हो जाएगा तब वो जब आपके खत्म हो जाएगे फिर नहीं सुरुवात होगी मतलब इसको थोड़ा सा यहां समझने की जरुवत है कि वो सिध्ध हो जाता, आपकी माणी जो है सिद्ध हो जाती ही, आपका मनशांत रहने लग जाता, आपके काम सोता इबनने लग जाते हैं, ये जपका बहुत बड़ा चमत कार है, जो आप खुद इसे करें और अनुभो करें, और फिर कमेंट्स करें.